जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको गौ माता के कुछ उपाय बताऊंगा। गौ माता के यह उपाय करने से हर प्रकार के मनोकामना तुरंत पूरी हो जाती है और गौ माता की पूजा करने से प्रत्येक देवता की पूजा का फल प्राप्त हो जाता है। जो व्यक्ति गौ माता को यह एक फल खिलाता है उस इंसान की पुत्र धन की मनोकामना पूरी हो जाती है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि इंसान को अपना कर्म करना चाहिए। जो व्यक्ति शुभ कर्म करते हैं उनको शुभ फल की प्राप्ति होती है। स्वयं भगवान श्री कृष्ण गौ की पूजा करते थे। भगवान श्री कृष्ण ने संदेश दिया कि व्यक्ति अपने कर्म से कभी भी ना मुड़े, कर्म धर्म दोनों करना चाहिए। गुरुवार के दिन, बुधवार के दिन, एकादशी, पूर्णमासी और अमावस्या, इन दिनों पर गौ माता की पूजा का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति गौ माता की पूजा करता है उसे सभी देवताओं की पूजा का फल प्राप्त हो जाता है। अगर किसी की शादी में अड़चने आ रही हैं या पुत्र प्राप्ति में परेशानी आ रही है तो गौ माता को वीरवार के दिन गुड़ चना खिलाना चाहिए। जो व्यक्ति गुड़ चना खिलाता है उसकी मनोकामना पूरी हो जाती है। अमावस्या के दिन और पूर्णमासी के दिन जो व्यक्ति गौ माता को रोटी गुड़ खिलाता है, उनके मस्तक पर टीका लगाता है, चरणों को स्पर्श करता है, उस इंसान के पुत्र और धन की मनोकामना पूरी हो जाती है। जीवन में कभी भी वह धन के लिए नहीं तरसता और ना ही वह संतान प्राप्ति के लिए किसी भी प्रकार की मुसीबत में रहता है। उसे सुयोग्य और सुंदर हष्टपुष्ट संतान की प्राप्ति होती है। घर में किसी भी प्रकार का कोई परेशानी नहीं रहती। जो व्यक्ति गौमाता के गौमूत्र का घर में छिड़काव लगाता है उसके घर में वास्तु दोष नहीं रहता। जो व्यक्ति गौ माता के गोबर का घर के अंदर प्रयोग करता है उस घर में स्वयं लक्ष्मी नारायण विराजमान रहते हैं। गौ माता के गोबर में लक्ष्मी जी का वास है, गौमूत्र में गंगा जी का वास है। जिस व्यक्ति की शादी में अड़चने आ रही हैं उसे वीरवार के दिन गौ माता की पूजा करनी चाहिए। जिसकी नौकरी में परेशानी आ रही है और संतान प्राप्ति में परेशानी आ रही है वह व्यक्ति गौ माता को प्रति एकादशी को और पूर्णमासी को और वीरवार के दिन गौ माता को केले का फल खिलाना चाहिए। जो व्यक्ति गौ माता को केले का फल खिलाता है उसकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है।
गौ माता आशीर्वाद देती हैं। जो व्यक्ति अनेकों प्रकार की मुसीबतों से घिरा हुआ हो, उसे गौ माता के गले में घंटी बांधनी चाहिए। प्रतिदिन गौ माता के मस्तक पर टीका करना चाहिए। ऐसा करने से ग्रहण की स्थिति बदल जाती है। व्यापार में घाटा चल रहा है तो बुधवार के दिन गौ माता को हरी वस्तु खिलानी चाहिए। ऐसा करने से व्यापार उठने लग जाता है। अगर ग्रहण की स्थिति खराब है तो प्रतिदिन गौ माता के सामने नमस्कार करें और अपने हाथ पर आटे की लोई रख करके गौ माता को खिलानी चाहिए, जिससे गौ माता की जिह्वा आपके हाथों को स्पर्श करें। ऐसा करने से ग्रह की स्थिति शुभ हो जाती है और अशुभ रेखाएं शुभ रेखा में बदल जाती हैं। इंसान के हर मनोरथ पूरे हो जाते हैं। तो आप गौ माता की पूजा जरूर करें, आपकी हर कार्य सिद्ध हो जाएंगे और हर मनोकामना पूरी होगी। जय गौ माता की।